असलाम अलेकूम दोस्तों हमने आप से आप लोगों से उश्राइए मागी थी कि मेरे नेक्स वीडियो किस पे होनी चाहिए तो हमने कुछ ऑप्शन दिये थे तो माशालाला सभी ऑप्शन पर आप लोगों ने अच्छा रिस्पॉंस दिया है और विजिटेरियन रिसीपीज पर कुछ ज्यादा ही ऑप्शन आये हैं बाकी सब ऑप्शन पर भी आप लोगो पोस्ट करने जा रही हो वह बहुत ही मज़ेदार किसिम की एक रिसीपी है देखते रहिएगा हम बनानी जा रहे हैं खास तरह की पकोड़े तो उसके लिए हमने कुछ दाले ली हैं यह है हाफ कप हमारा मूंग दाल मसूर दाल हाफ कप हाफ कप लोबिया है यह दाल नहीं है पूरी लोबिया यानिके ब्लाक आइट बीन और दो चमच हमने लिया है उड़त की दाल तो इसे हमें सोख करना है चार-पांच घंटे या ओवरनाइट दालों को मैंने धो करके और पहले से भीगो लिया था रात भर इसे फ्रिज में रख दिया था फूलने के लिए तो करके एक टुक्रा स्लाइस में कटा हुआ है तीन-चार जोई लहसन के दाले दर्दरी सी है ठीक से नहीं पिसाई है तो इसमें थूड़ असा एक दो टेबल पानी डालना ज्यादा पानी हमें नहीं डालना इसका ध्यान रखिएगा बैटर हमारे तैयार है यह देखे दर्द बनाने में अच्छे तरह से बाइंडिंग हो तो इसे रखते हैं एक साइट एक पैन घरम करते हैं और डालते हैं एक टीस्पून धनिया के बीज हाफ टीस्पून जीरा आट-दस बदाने काली मेच के एक लाल मेच हलका सब भून लेंगे हलकी सियाज पर तीस सिकंड हमने भ यह मसाले दर-दर से ग्राइंड हो गया है अब हम इनको मिला देते हैं दालों के ऊपर हम चाहते तो पाउडर भी यूज कर सकते थे धनिया का और मेच्छी का पाउडर लेकिन यह जो हलका हलका हमने दर-दरा सा पीसा है तो इसका टेस मू में आएगा तो पकोडों का मसा औ आपके हमने इसमें नमक नहीं मिलाया है अब तैयार कर लेते हैं हरी चटनी यह रेस्टोरेंट स्टाइल हम बनाएंगे आप देखिए कैसे बनाते हैं हरा दनिया डालते हैं और डालते हैं अधरक का एक छोटा टुकड़ा तीन चार लेसन के जवें सेंधा नमक एक हरी में चॉप क्यूई चॉथाई चमच भुना हुआ जीरा पाउडर एक टेबल स्पून दही यह गाड़ी दही है एक टीस्पून नीबू का रस चटनी तयार हो गई निकाल के एक साइड रखते हैं यह रेस्टोरेंट स्टाइल हमने बनाई है पकोड़ों के साथ बहुत ही मज़ा देने वाली है तो दोस्तों चटी तो तयार हो गई बैटर भी हमारा अल्मोस्त तयार है अब हमने लिया है यह सुआ या दिल यह बहुत ही बेनिफीशियल हर्ब है और यह जाड़ों में हमारी तरफ होती है यह देखिए पत्ति जैसे हमारा धनिया पत्ता होता है उसी की तरह या गाजर की तरह इसके पत्ते होते हैं इसके तो अब हम इने करेंगे चॉप 10-15 मिनट हमने छोड़ा बैटर को अब हम डालते हैं इसमें चौथाई चमज, सेंधर नमक और डालेंगे नमक अपने जायके के साब से जितना भी आप खाते हो डालेंगे ज़रा से चुटकी बर हल्दी जो देगा हमारे पकाणों को एक अच्छा सा रग यह एक छोटे प्यास को हमने बारी काट लिया था स्लाइसे में थोड़ा सा हलका से इसको हाँ से क्रेश करेंगे और मिला देंगे बैटर में अब डालेंगे यह देल ना कि हमारे पकोड़ों को जल्दी बना लेना होगा वर्ना चुके हमने सबजियां डाली इसे पत्तियां और प्यास और नमक भी डाला है तो नमक से पानी छूटेगा जिससे हमारा बैटर बहुत सौगी हो जाएगा दोस्तों ध्यान रखना है कि जब हम मिक्स कर लें तो थो हम पकोड़ों इस चलते है अब बनाते हैं लैक्षट टेल में डाली किया अगर आप प्राक्तिस नहीं है तो आप चमच से भी डाल सकते हैं पकोड़े जालने के एक मिनट तक हम इने विल्कुल नहीं छेडेंगे एक मिनट के बाद हल्का से देखिए पकोड़े बिल्कुल सुझेड मिडस आप हम इने निकाल लेंगे पकोड़े तल गए हैं अब ये लिए हमने हरी मिर्चे इनको हमने 20 से स्लिट कर लिया है तो हम 3-4 हरी मिर्चों को तलेंगे पकोड़ों के साथ बड़ा मज़ा देते बिल्कुल हलका सा तलना है तो बस हमने एक मिनिट तला है और इसे निकाल लेंगे तो दोस्तों ये तयार है हमारा दिल का पकोड़ा बहुत ही मज़ेदार बनता है आप एक बड़ ट्राइ करके जरूर देखिए धनिया वगारा की पत्तियां तो हमेशा डालते ही हैं पकोड़ों में लेकिन दिल की पत्त पकोड़ों के साथ वही है तो यह भी हमें बहुत मज़ा देने वाला है तो दोस्तों हमें फीड़बैक जरूर दीजेगा और हमें कमेंट में यह बताईए कि अगर आप पकोड़ों में दिल ना डाले तो पकोड़े कैसे बनते हैं अगर हम धनिया के पत्तियों के साथ मनात पकोड़े कैसे बनते हैं हमें जरूर बताईएगा तो हम आप लोगों को हमारी रेसिपी जरूर पसंद आएगी तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ अल्ला आफिस